गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, एक बार फिर से मैं आप सभी का अपने इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूं। और आज के ये जो वीडियो है हमारा, ये है भारत के भूगोल का भाग दो यानी कि Part-2. और इसमें आज हम लोग जानेंगे भारत का भौतिक स्वरूप। तो आइए हम शुरू करें आज का ये अपना वीडियो लेक्चर। भौतिक रचना तथा धरातल के स्वरूप के अनुसार, यानी धरातल का जो स्वरूप है उसके अनुसार भारत को चार भागों में बांटा गया है। पहला है उत्तरी पर्वतीय प्रदेश, दूसरा है प्रायद्वीपीय पठार। अब देखिए प्रायद्वीप होता क्या है कि वह क्षेत्र या वह स्थलीय भूभाग जो तीन तरफ से जल से घिरा हो उसे प्रायद्वीप कहते हैं। प्रायद्वीप यह पठार दूसरे नंबर पे आता है। फिर है उत्तर का विशाल मैदान और फिर है द्वीपीय भाग व तटीय मैदान। तो अब ये यहाँ पे हम इसके बारे में जानते हैं। तो उत्तरी पर्वतीय, इसमें पहला है क्या है, उत्तरी पर्वतीय प्रदेश। तो उत्तरी पर्वतीय प्रदेश को आप आप नहीं मतलब इसको चार भागों में बांटा गया है। ट्रांस हिमालय इसका पहला भाग है, दूसरा है बृहद हिमालय, तीसरा है लघु हिमालय और चौथा है बाह्य हिमालय। तो ट्रांस हिमालय की अगर बात करें हम लोग तो इसके अंतर्गत काराकोरम, लद्दाख, जास्कर आदि पर्वत श्रेणियां आती हैं। केटू, जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी कहा जाता है, वो जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर है, काराकोरम पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है, जो भारत की भी सबसे ऊंची चोटी कहलाती है। ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय, ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय को सिंधु सांगपो सिचर जोन, जिसको I T S Z कहते हैं, अलग करता है। देखिए ट्रांस हिमालय के बाद दूसरा कौन सा है, वह है बृहद हिमालय। तो ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय की अगर बात करें तो इसकी औसत ऊंचाई 6000 मीटर है। विश्व की सबसे जो ऊंची चोटी है एवरेस्ट चोटी, माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई 8848.86 मीटर है, वो इसी यानी कि बृहद हिमालय पर्वत श्रेणी का ही भाग है। माउंट एवरेस्ट की अगर बात करें तो माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागरमाथा के नाम से जाना जाता है। कंचनजंगा आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर, नंगा पर्वत, नंदा देवी, कामेत व नामचा बरवा आदि बृहद हिमालय की ही महत्वपूर्ण चोटियों की चोटियां हैं, यानी कि उन्हीं का नाम है। इसके बाद आ जाता है लघु हिमालय। लघु मतलब छोटा। लघु हिमालय या मध्य हिमालय अर्थात हिमालय श्रेणी में लघु हिमालय में कौन कौन से से पर्वत आ जाते हैं तो पीर पंजाल, महाभारत, मसूरी, धौलाधर और नागा टिब्बा श्रेणियां हैं। पीर पंजाल जो कि कश्मीर में है, लघु हिमालय की सबसे लंबी श्रृंखला है।
इसके बाद है बाह्य हिमालय। बाह्य मतलब बाहरी हिमालय को शिवालिक या निम्न हिमालय कहते हैं, जो कि आपका लघु हिमालय के दक्षिण में स्थित है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें प्रादेशिक प्रदेश के अनुसार हिमालय का विभाजन अगर हम देखें तो वह है पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। तो पंजाब हिमालय कहाँ है? तो सिंधु और सतलज नदियों के बीच है, जिसकी लंबाई लगभग 500 किलोमीटर है। कुमाऊं हिमालय जो कि सतलज एवं काली नदियों के बीच है, इसकी लंबाई लगभग 320 किलोमीटर है। फिर है नेपाल हिमालय, जिसकी लंबाई सबसे अधिक है 800 किलोमीटर लगभग, और ये काली एवं तीस्ता नदियों के बीच है। फिर है असम हिमालय जो कि तीस्ता और ब्रह्मपुत्र नदियों के बीच है, जिसकी लंबाई लगभग 720 किलोमीटर है। अगर प्रादेशिक विभाजन के अनुसार अगर इसको लंबाई से क्रम में अगर हम रखें तो सबसे लंबा है नेपाल हिमालय जो कि 800 किलोमीटर का है। उसके बाद है असम हिमालय जो कि 720 किलोमीटर का है। फिर है पंजाब हिमालय 500 किलोमीटर का, और फिर है कुमाऊं हिमालय जो कि 320 किलोमीटर है। तो इसको आप इस क्रम में रखिए, ने नेपाल, असम, पंजाब, कुमाऊं, नेपाल, असम, पंजाब, कुमाऊं। तो देखिए यहाँ पे ऐसे समझिए, ये हो गया नंबर वन, फिर ये हो गया नंबर टू, ये number three, number four, Nepal, Assam, Punjab, Kumaon. तो ये प्रादेशिक विभाजन में लंबाई के अनुसार है। उसके बाद देखिए अगला है हमारा प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय पठार पुराने क्रिस्टलीय आग्नेय और रूपांतरित शैलों से बना है। अरावली की पहाड़ी गुजरात, राजस्थान, हरियाणा एवं दिल्ली तक फैली हुई है। इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था। और भारत का रूर छोटा नागपुर पठार को कहते हैं। अजंता की पहाड़ी महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी, अनाईमुड़ी जिसकी ऊंचाई है दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर, अनाई अन्नामलाई की पहाड़ी पर स्थित है। अब इसके बाद अगर तीसरे नंबर की अगर बात करें तो यह है उत्तर भारत का विशाल मैदान। इसे सिंधु गंगा का भी मैदान कहा जाता है। और उत्तर भारत के विशाल मैदान को विशिष्ट यानी कि विशेष धरातलीय स्वरूप के आधार पर चार भागों में बांटा जाता है। भावर, खा और बांगर और खादर मिट्टी यानी कि नवीन जलोढ़ मिट्टी और पुरानी जलोढ़ मिट्टी, और भावर तराई प्रदेश यानी कि जो सिंचाई वाला क्षेत्र है, नमी वाला क्षेत्र है, उसके आधार पे यानी कि चार तरीके आधार पे चार हैं ये, भाबर प्रदेश, बांगर, खादर और तराई। भाबर, बांगर, खादर, तराई। तो ये उत्तर भारत के जो विशाल मैदान है उसको चार भागों में बांटा गया है, भाबर, बांगर, खादर और तराई। इसके बाद आगे देखिए द्वीपीय भाग। द्वीपीय भाग अंडमान और निकोबार द्वीप सम तथा लक्षद्वीप, भारत के अंडमान और निकोबार ये एक है और लक्षद्वीप दूसरा है। तो ये भारत के दो द्वीप समूह हैं। तो दो अगर हम इसको और भी कैटेगराइज करें तो अंडमान द्वीप समूह अलग है, निकोबार अलग है, लेकिन ये दोनों एक ही है। तो इन दोनों में की अगर बात करें तो यह बंगाल की खाड़ी में स्थित है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। यानी कि भारत को अगर हम ऐसे कुछ नीचे से इस तरीके से अगर है, सॉरी ये देखिए इस तरीके से है, तो यहाँ पे है अंडमान और निकोबार। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में 572 कुल द्वीप हैं, जिसमें से 550 अंडमान में द्वीप समूह में, और जिसमें से लगभग 550 द्वीप अंडमान द्वीप समूह में और लगभग 22 द्वीप निकोबार द्वीप समूह में है। अंडमान द्वीप समूह का सबसे बड़ा पत्तन यानी कि सबसे बड़ा बंदरगाह पोर्ट ब्लेयर है, जो कि दक्षिणी अंडमान में है। लक्षद्वीप द्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। यानी कि फिर से ये देखिए, यहाँ पे अगर हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करें तो यहाँ पे है लक्षद्वीप, इसमें 36 द्वीपों का ये समूह है। 8 डिग्री चैनल मालदीव व मिनिकाई को अलग करता है। 10 डिग्री चैनल लघु अंडमान और कार निकोबार को अलग करता है। तो 8 डिग्री चैनल मालदीव व मिनिकाई के बीच में है और 10 डिग्री चैनल लघु अंडमान और कार निकोबार के बीच में है। ठीक है, उसके बाद आप देखिए अगला है हमारा टॉपिक अपवाह तंत्र। अपवाह तंत्र के बारे में जानते हैं। गंगा नदी बांग्लादेश में पद्मा नाम से बहती है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो और बांग्लादेश में जमुना कहा जाए कहते हैं। तिब्बत में सांगपो, भारत में ब्रह्मपुत्र और बांग्लादेश में जमुना, यमुना नहीं जमुना। ठीक है, सबसे लंबा सबसे बड़ा नदी द्वीप, नदी के बीच में जो द्वीप है वो है माजुली द्वीप, जो कि असम में है, ब्रह्मपुत्र नदी में ये स्थित है। इसके बाद ये तो पहले ए अपवाह तंत्र का भाग एक था, और ये आप देखते हैं प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में।
तो प्रायद्वीपीय नदियां नर्मदा और ताप्ती पश्चिम की तरफ बहती हैं, यानी कि इस डायरेक्शन में ऐसे ये दोनों एस्चुरी बनाती है। एस्चुरी क्या होती है? तो एस्चुरी होती है कि आधा बंद खारे जल का स्रोत। क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन का विख्यात महाकालेश्वर मंदिर है, जहां हर एक बारहवें वर्ष में कुंभ मेला लगता है। इसके बाद देखिए प्रायद्वीपीय नदियों का लंबाई के अनुसार जो घटता हुआ क्रम है, यानी कि सबसे लंबी नदी है गोदावरी, उसके बाद है कृष्णा, फिर है नर्मदा, फिर है महानदी, कावेरी और ताप्ती। इस तरीके से हमने ये देखा। और अब देखते हैं भारत की की प्रमुख नदियों के बारे में। इसमें यह है सिंधु नदी, जो कि तिब्बत में मानसरोवर झील के पास बोखुर चू के निकट एक हिमद हिमनद से निकल के 2880 किलोमीटर की लंबाई तय करते हुए अरब सागर में गिरती है, यानी कि मिल जाती है। और इसके अगर बात करें भारत में लंबाई की, तो 1114 किलोमीटर भारत में इसकी लंबाई है। फिर उसके बाद है चिनाब। चिनाब को सतलज की सहायक नदी भी हम लोग कहते हैं। तो ये लाहौल जनपद यानी कि हिमाचल प्रदेश में बड़ा लाचा दर्रा के निकट से निकल के 1180 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए सतलज सतलज नदी में जाके मिल जाती है। अब रावी नदी है, ये कांगड़ा जिले में रोहतांग दर्रे के समीप के पास से निकल के 725 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए चिनाब नदी में जाके मिल जाती है। उसके बाद है झेलम। यह पीर पंजाल पर्वत पर एक जगह है जिसका नाम है वेरीनाग, जो कि जम्मू बिना विभाजित वाले जो जम्मू और कश्मीर के का झरना है, वहाँ से निकल के 724 किलोमीटर की लंबाई तय करते हुए चिनाब नदी में जाके मिल जाती है। इसके बाद है झेलम के बाद ब्यास। ब्यास रोहतांग दर्रे के पास में ब्यास कुंड से, जो कि 4000 मीटर की ऊंचाई पर है, वहाँ से निकलती है और 470 किलोमीटर की लंबाई को तय करते हुए हरिके यानी कपूरथला के पास सतलज नदी में जाके मिल जाती है। सतलज नदी की अगर बात करें तो मानसरोवर झील के पास से है एक राक्षस ताल, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से 4555 मीटर है, वहाँ से निकलती है। 1500 किलोमीटर की कुल लंबाई तय करती है, जिसमें भारत में 1050 किलोमीटर की लंबाई तय करती है और बाद में जाके सिंधु नदी के साथ संगम कर लेती है। उसके बाद की अगर बात करें हम गंगा, गंगोत्री के पास गोमुख हिमानी, जो कि समुद्र तल से 3900 मीटर से भी अधिक ऊंचाई पर है, ये 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है और ये बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाती है। और बंगाल की खाड़ी में जहाँ पे गंगा मिलती है उसको गंगा सागर के नाम से भी जाना जाता है। और भारत की सबसे लंबी नदी भी गंगा ही कहलाती है। रामगंगा, रामगंगा की अगर बात करें तो नैनीताल के पास गढ़वाल की पहाड़ी में स्थित दूधा टोली श्रेणी से यह निकलती है। छह सौ छियानवे किलोमीटर की दूरी तय करते हुए, यानी कि लंबाई इसकी है छः सौ छियानवे किलोमीटर और गंगा नदी कन्नौज के पास ये गंगा नदी में मिल जाती है। फिर है शारदा, जिसको काली सरयू के नाम से भी जानते हैं, काली सरयू के नाम से कुमायूं हिमालय का मिलाम हिमनद से निकलते हुए पाँच सौ छियानवे किलोमीटर की लंबाई तय करते हुए बहराम घाट के पास घाघरा नदी में मिल जाती है। इसके बाद देखिए गंडक, गंडक गंगा की सहायक नदियां हैं। गंडक की अगर बात करें तो ये नेपाल से निकलती है, 425 किलोमीटर की लंबाई तय करते हुए गंगा नदी में पटना के पास एक जगह है जिसका नाम है सोनपुर, वो जहाँ पे एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला भी लगता है, तो सोनपुर में ही जाके ये मिल जाती है। उसके बाद अगर बात करें हम लोग कोसी की, कोसी कोसी जिसे बिहार का शोक कहते हैं, क्योंकि ये बार बार इसमें बाढ़ आती है और बाढ़ से काफ़ी जन धन की हानि हो, होती है, इसलिए इसे बिहार का शोक कहा जाता है। और ये गोसाई थान के चोटी के उत्तर में, जो कि नेपाल में है, वहाँ से निकलती है और 730 किलोमीटर की दूरी को तय करते हुए राजमहल के निकट गंगा नदी में जाके मिल जाती है। यमुना की अगर बात करें तो बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमानी है, वहां से ये निकलते हुए तेरह सौ चौरासी किलोमीटर की लंबाई को तय करते हुए गंगा नदी यानी कि प्रयागराज में संगम कर लेती है। प्रयागराज। चंबल मध्य प्रदेश के मालवा पठार में महू के निकट इसकी ऊंचाई है समुद्र तल से 600 मीटर, नौ सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। और यह यह यमुना नदी इटावा के पास ये मिल जाती है, इटावा में चंबल नदी यमुना नदी में मिल जाती है। इसके बाद अगर हम बात करें आगे तो बेतवा, जो कि यमुना नदी के एक और सहायक नदी है, ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में विंध्याचल पर्वत से निकलती है और 590 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए, यानी कि इसकी लंबाई है 590 किलोमीटर, यह यमुना नदी में हमीरपुर के पास जाके मिल जाती है यमुना नदी से। उसके बाद है सोन।
सोन नदी की अगर बात करें तो अमरकंटक की पहाड़ियाँ से पहाड़ियाँ इसका उद्गम स्थल है। 780 किलोमीटर इसकी लंबाई है और गंगा नदी पटना में जाके मिलती है। अब यहाँ पे देखिए ब्रह्मपुत्र, यहाँ पे ये इरेज गलत है, पद्मा नदी नहीं है। तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट आंगसी हिमानी से ये निकलती है। उनतीस सौ किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, जिसमें भारत में मात्र 916 किलोमीटर है और यह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नर्मदा की अगर बात करें हम, नर्मदा जो कि विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित अमरकंटक पठार से ये निकलती है और 1312 किलोमीटर इसकी लंबाई है। खंभात की खाड़ी की अगर बात करें तो वहाँ पे जाके ये गिरती है नर्मदा नदी। इसके बाद अगर बात करें ताप्ती, ताप्ती नदी बैतूल जिले के ताप्ती नदी बैतूल जिले के मुल्ताई प्रदेश से ये निकलती है। 724 किलोमीटर इसकी लंबाई है और यह सूरत के पास खंभात की खाड़ी में गिरती है। महा माही नदी है विंध्यन पर्वतीय क्षेत्र में धार जिला से निकलती है। पाँच सौ तिरासी किलोमीटर इसकी लंबाई है, खंभात की खाड़ी में गिरती है। लूनी नदी है अजमेर राजस्थान में पश्चिमी अरावली पर्वत से निकलती है। 511 किलोमीटर इसकी लंबाई है और कच्छ का रण जो कि गुजरात में है वहाँ पे ये गिरती है, मिलती है। उसके बाद अगर बात करें आगे तो वह है महानदी। छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले में सिहावा के समीप से निकलती हुई आठ सौ इक्यावन किलोमीटर की लंबाई तय कर करके बंगाल की खाड़ी के में कटक के पास जाके ये मिल जाती है। छिपरा कंकरी बर बर्डी पहाड़ी इंदौर से ये निकल के 210 किलोमीटर की लंबाई तय करते हुए चंबल नदी में ये मिल जाती है। साबरमती अरावली पर्वत उदयपुर में है, वहां से निकलते हुए 371 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। बनास खमनोर की पहाड़ी अरावली पर्वत राजसमंद जिला में है ये, वहां से निकलते हुए 512 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए चंबल नदी में गिर जाती है। फिर इसके बाद है कृष्णा। कृष्णा की अगर बात करें हम लोग तो कृष्णा नदी महाबलेश्वर जो कि महाराष्ट्र के पास है के पश्चिमी घाट से निकल के 1400 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कावेरी नदी ब्रह्मगिरी पहाड़ी कर्नाटक के कुर्ग जिले में है, वहां से निकलते हुए 800 किलोमीटर की दूरी लंबाई इसकी है और ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। गोदावरी की अगर बात करें नासिक महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर एक जगह का नाम है, वहां से निकल के निकलती है। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है, बंगाल की खाड़ी में यह भी गिरती है। इसके बाद अगर बात करें हम तो वह है तुंगभद्रा, जो कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ नदी भी कहलाती है। ये तुंगभद्रा कर्नाटक में पश्चिमी घाट पहाड़ की गंगा मूल चोटी से तुंगा और समीप में ही उसके पास ही है कादूर से भद्रा नदी का उद्गम है। तुंगा और भद्रा दो अलग अलग नदियां हैं, दोनों को मिला के हुआ है तुंगभद्रा, जिसकी लंबाई है पाँच सौ इकतीस किलोमीटर, जो कृष्णा नदी में जाके मिलती है। पेन्नार, पेन्नार की अगर बात करें हम लोग तो पेन्नार नदी श्रेणियों के चेन्ना केशवा पहाड़ी से निकलती है, पाँच सौ संतानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है, बंगाल की खाड़ी में ये गिरती है। पेरियार की अगर बात करें तो शिवगिरी चोटी के वन क्षेत्र से, यानी जो कि केरल में है, वहाँ से निकलती है, दो सौ चौवालीस किलोमीटर की लंबाई तय करते हुए और अरब सागर में ये गिर जाती है। हुगली या गंगा की एक शाखा है जो कि धुलिया पश्चिम बंगाल के दक्षिण में गंगा से अलग होती है। ये 260 किलोमीटर की लंबाई तय करती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो इस तरीके से अभी हमने ये देखा। अब देखते हैं नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर। दिल्ली यमुना नदी के किनारे है, आगरा भी यमुना नदी के किनारे है, बरे और उसके बाद मथुरा भी मथुरा भी यमुना नदी के किनारे है, जबकि बरेली रामगंगा नदी के किनारे <coughs> स्थित एक नगर है। कानपुर गंगा नदी के किनारे है, प्रयागराज गंगा यमुना के संगम पर स्थित है, वाराणसी गंगा नदी के किनारे है, कन्नौज गंगा नदी के किनारे है, लखनऊ गोमती नदी के किनारे है, अयोध्या सरयू नदी के किनारे है, जौनपुर गोमती नदी के किनारे है। और इसके इसके बाद की अगर बात करें हम तो बद्रीनाथ, बद्रीनाथ अलकनंदा नदी के किनारे है, फिरोजपुर सतलज नदी के किनारे है, कोलकाता हुगली नदी के किनारे है, डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है, कोटा चंबल नदी के किनारे है। फिर है उज्जैन जो कि क्षिप्रा नदी के किनारे है। और उसके बाद अगर बात करें जब जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे है, गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है, पंढरपुर जो कि भीमा नदी के किनारे है, और अहमदाबाद साबरमती नदी के किनारे है, जमशेदपुर स्वर्णरेखा नदी के किनारे है। फिर उसके बाद है हैदराबाद जो कि मूसी नदी के किनारे है, हैदराबाद मूसी नदी के किनारे है, और सूरत ताप्ती नदी के किनारे है। श्रीनगर जम्मू कश्मीर की राजधानी है, ये है झेलम नदी के किनारे। कुरनूल तुंगभद्रा नदी के किनारे है, कटक महानदी के किनारे है, नासिक गोदावरी नदी के किनारे है, और श्रीरंगपट्टनम कावेरी नदी के किनारे है, तिरुचिरापल्ली ये ये भी कावेरी नदी के किनारे है।
उसके बाद अगर हम बात करें तो ओरछा ये बेतवा नदी के किनारे है, लुधियाना सतलज किनारे है और विजयवाड़ा कृष्णा नदी के किनारे है। इसके बाद अगर हम बात करें तो वह है भारत के प्रमुख नगरों के उपनाम। इसके बाद चर्चा हम करेंगे अगली वीडियो लेक्चर में, अगले वीडियो लेक्चर में, जो कि बहुत ही जल्दी आप लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा। तब तक के लिए have a nice day, take care, take safe, thank you for watching.